नमस्कार, astro tak में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं प्रवीण मिश्र। आइए जानते हैं कजरी तीज का पावन पर्व यदि आप मनाएंगे तो आपको क्या फ़ायदा होगा। देखिए, हर साल भाद्रपद मास के कृष्ण पक्ष की तृतीया तिथि को कजरी तीज का पावन पर्व मनाया जाता है। इस साल कजरी तीज का पावन पर्व 2 सितंबर को मनाया जाएगा। कजरी तीज के दिन भगवान शिव और माता पार्वती की विधि विधान से पूजा होती है और जो महिलाएं कजरी तीज के दिन व्रत रखती हैं, भगवान शिव और माता पार्वती का पूजन करती हैं, उनको बहुत सारे फायदे होते हैं। फ़ायदे नोट कर लीजिए। सबसे पहले तो जिनकी मैरिज हो गई है, सुहागिन महिलाओं के पति की आयु बढ़ती है। अगर उनके संतान नहीं है तो संतान की प्राप्ति होती है। अगर संतान है तो संतान के जीवन में खुशहाली बढ़ती है। और अगर अभी-अभी शादी हुई है तो परिवार के सुख के लिए, आपके परिवार में खुशहाली रहे, सुख रहे, उसके लिए भी आप कजरी तीज का व्रत करके माता पार्वती और भगवान शिव का पूजन कर सकते हैं। बहुत सारे इलाकों में जो है कुंवारी कन्याएं भी इस व्रत को रखती हैं। ये व्रत जो है उत्तर भारत में विशेष रूप से रखा जाता है। मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, राजस्थान के कई इलाकों में कजरी तीज व्रत रखने की परंपरा है। तो 2 सितंबर को कजरी तीज का व्रत इस बार महिलाएं रखेंगी, कजरी तीज का पर्व मनाया जाएगा। तो आइए आपको बताते हैं कि कजरी तीज की ये जो तिथि है कब शुरू होगी, कब समाप्त होगी। देखिए, कजरी तीज की तिथि 1 सितंबर को रात को ग्यारह बजकर पचास मिनट पर शुरू हो जाएगी और 2 सितंबर को रात को आठ बजकर उनचास मिनट पर समाप्त होगी। इसीलिए 2 सितंबर को ये पर्व मनाया जाएगा। ऐसा धर्म ग्रंथों में वर्णन मिलता है कि सबसे पहले माता पार्वती ने ये कजरी तीज का व्रत रखा था। इसीलिए जो लोग कजरी तीज का व्रत करती हैं, जो महिलाएं करती हैं, उन्हें माता पार्वती का विशेष आशीर्वाद मिलता है, उनके दाम्पत्य जीवन में सुख बढ़ता है, प्रेम बढ़ता है। कुंवारी कन्याएं यदि इस व्रत को करती हैं तो उन्हें मन चाहा वर, उनके मन पसंद का जीवन साथी भी प्राप्त होता है। इसके साथ ही यदि आपके वैवाहिक जीवन में परेशानियां हैं, क्लेश हैं, आपस में नहीं बनती है, अनबन रहती है, तो भी आप कजली, कजरी तीज का व्रत रख सकते हैं। इस दिन भगवान शिव का पूजन करिए और माता पार्वती का पूजन करिए। माता पार्वती को श्रृंगार की सामग्री अर्पित करिए। तो भगवान शिव और माता पार्वती की कृपा से आपके वैवाहिक जीवन में जो कष्ट हैं, क्लेश हैं, परेशानियां हैं, वो सब दूर होंगी। तो आप सबको कजरी तीज की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आप देखते रहिए astro tak. नमस्कार।
Astro Tak ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए astro tak ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलॉजर से।